चलिए मित्रो आज के इस वीडियो की सुरुआत करते हैं आज के सुवी चार से समस्या जिसकी होती है समाधान भी उसी के पास होता है जैश्रादे मित्रो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी गापके अपने यूटूब चैनल कन्या के दुनिया में मित्रो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कन्या राशी वाले जातको के दो अगस्त दो हजार बीस के दैनिक राशी फल के बारे में चलिए दोस्तो जानते हैं आज के पंच रांग के बारे में दोस्तो आज दिनांग रहेगा दो अगस्त दो हजार बीस तिथी आज की चेतुरदशी है जो रात्री के 9 बच के 31 मिनट तक चलेगी नक्षातर पूर्वा साड़ा है जो सुबह के 6 बच के 52 मिनट तक रहने वाली है पक्च सुक्लपक्च है आज का दिन रविवार है सुर्योदय 5 बच के 43 मिनट पे होगा वही सुर्यास्त 7 बच के 10 मिनट पे अज का चंद्रोदय संध्या के 6 बच के 27 मिनट पे होगा वही चंद्रास्त अगले दिन के सुबह के 5 बच के 3 मिनट पे चंद्रराशी आज की धनू है जो रात्री के 12 बच के 57 मिनट तक चलने वाली है माफ करिएगा दोपहर के 12 बच के 57 मिनट तक रितु वर्शा रितु चल रही है सक समवत 1922 चल रहा है कली शामत 51 22 है विक्रम शामत 2077 है दिन काल 13 गंटे 27 मिनट 44 सेकंड का होगा माश अमांत श्रामण है माश पूर्णे मांत भी श्रामण है सुबसमय आज का आपका 9 बच के 53 मिनट सुबह से 10 बच के 15 मिनट सुबह तक रहेगा वही आज का सुबसमय अर्था दोष्ट महुरत संद्या के 5 बच के 23 मिनट से संद्या के 6 बच के 17 मिनट तक है आज का कंटक सुबा के 10 बच के 12 मिनट से सुबा के 11 बच के 6 मिनट तक या मघंट दोपैर के 1 बच के 47 मिनट से दोपैर के 2 बच के 41 मिनट तक आज कर राहुकाल संद्या के 5 बच के 30 मिनट से संद्या के 7 बच के 10 मिनट तक रहेगा दिशाश वलाज का पश्चम रहेगा तो मित्रो ये रहा आज का पंचांग मित्रो शुबंक साथ रहेगा और शुबरंग हरा और फिरोजी है बात कर लेते हैं आपके दिन के बारे में संशिप्त मैं फिर जानेंगे पूरी विस्तार से स्वास्त के लिहाज से दिन सामाने से नीचे रहेगा धन्जम्बत्ती की बात करें तो दिन सामाने रहेगा परिवारी के जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा प्रेमिश्यम बंद सामाने रहेगा ववशाई की बात की जाये तो दिन सामाने से अच्छा है ववाही के जीवन सामाने रहने वाला है चले मित्रों जान लेते हैं आपके दिन के बारे में पूरी विस्तार से दोस्तों दिन फायदे मंद साबित होगा और आप किसी पुराने बीमारी में काफी आराम महसूस करेंगे बाकी दिनों के मुकाबले आज का दिन आर्थिक दिश्टी से अच्छा रहेगा और आपको परियाप्त धन की प्राप्ती होगी भावनात्मक तोर पर खत्रा उठाना आपके पक्ष में जाएगा जिन्दगी में एक नया मोड़ा सकता है जो प्यार और रोमांस को नई दिसा देगा देर साम तक आपको कहीं दूर से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है आज से पहले शादि सुदा जिन्दगी इतनी अच्छी कभी नहीं रही अपने भवश्ची की योजना बनाने के लिए बिल्कुल उपयुकते दिन है आज क्योंकि आपके पास आराम के कुछ लम्हें होंगे लेकिन अपनी योजनाओं को व्योवहारिकर ही रखें हवाई के लिए ना बनाए तो मितरो यह रहा अच्क का आपका राशी फेलो